FREE FIRE में से कई सारी चीजें लिटरली कई सारी चीजें हैं जिनके बारे में आप जानते तक नहीं हो, आपको भनक तक नहीं है कि भाई साहब पहले ऐसी ऐसी चीजें भी हुआ करती थी क्या। गेस व्हाट, आपको क्यों नहीं पता है? क्योंकि आप एक न्यू प्लेयर हो। एंड आज के इस वीडियो में हम लोग ऐसे ही कुछ थिंग्स के बारे में बात करने वाले हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ ओल्ड प्लेयर्स को ही पता है। Things that only old player knows. अगर आप एक ओल्ड प्लेयर हो तो आपके मेमोरी के लिए वीडियो बेस्ट होने वाला है, लेकिन अगर आप मेरी तरह एक न्यू प्लेयर हो तो आप लोग देख के शौक हो जाओगे कि भाई पहले के टाइम पे FREE FIRE में कैसी कैसी चीजें हुआ करती थी। So without wasting any more second let's get start. लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, और अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बाजू में बेल नोटिफिकेशन बेल है उस पर भी जरूर सेट कर देना, क्योंकि आप लोगों को हमारे चैनल पे FREE FIRE से रिलेटेड ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहेगी। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओल्डेस्ट थिंग नंबर सेवन, आपको तो शायद ये बात पता ही होगी कि पहले बाइक में सिर्फ और सिर्फ एक ही बंदा बैठ पा रहा था, आप अपने टीममेट के साथ बाइक में नहीं बैठ पाते थे, जैसे कि अभी बैठ पाते हो, पहले वैसा नहीं बैठ पाते थे। बाइक सिर्फ और सिर्फ एक ही पर्सन के लिए बना था। ये तो चलो अगर आप मेरी वीडियोस को देखते हो तो आपको पता होगा ये बात, लेकिन क्या आपको पता है ये जो जीप है, ये जो चार लोगों वाली जीप है जिसमें हम चार लोग बैठ सकते हैं, जो कि खटारा गाड़ी बोलते हैं हम FREE FIRE की, उसमें भी पहले हम सिर्फ एक ही बंदा बैठ पा रहे थे, मतलब वो जीप भी पहले एक ही पर्सन के लिए थी। ये जीप की मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ड्राइव का भी ऑप्शन है एंड यहाँ पे सीट का भी ऑप्शन है, मतलब एंटर का भी ऑप्शन है, मतलब आप बैठ भी सकते हो, गाड़ी को चला भी सकते हो। लेकिन यहाँ पे देखो सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन है, वो है एंटर का। और जब आप एंटर पे दबाओगे तो आप ड्राइविंग सीट में ही बैठ जाओगे डायरेक्ट। और ये जो बैकग्राउंड में क्लिप देख रहे हो, आज से साढ़े तीन साल पहले का FREE FIRE है। आज से साढ़े तीन साल मतलब बहुत पुराना FREE FIRE है ये। फिर बाद में कुछ अपडेट्स के बाद से इस चीज को चेंज किया, देन उसके बाद यहाँ पे ड्राइव एंड एंटर का ऑप्शन लाया, क्योंकि भाई ये तो जीप है ना, फोर व्हीलर है, तो भाई जाहिर सी बात है एक ही बंदा अगर इसको चलाएगा, एक ही बंदे इसमें बैठ पाएगा तो ऑकवर्ड सा लगेगा। फिर FREE FIRE वाले ने इसको चार सीटर का किया। बट यहाँ पे इंटरेस्टिंग थिंग ये है कि आपको पता था कि पहले हम जीप में सिर्फ और सिर्फ एक ही पर्सन बैठ पाते थे। Let me know in comment section. Oldest thing number six, अभी के टाइम पे अगर हम फैक्ट्री की बात करें तो फैक्ट्री कुछ इस टाइप का दिखता है एंड देख के ये लगता भी है कि हाँ भाई ये फैक्ट्री है। लेकिन क्या आपको पता है कि जब FREE FIRE में न्यू न्यू फैक्ट्री प्लेस आया था तो फैक्ट्री किस टाइप का दिखता था? अब मैं आपको जो फैक्ट्री दिखाऊंगा आपको लगेगा ही नहीं कि भाई ये फैक्ट्री है। ये आप बैकग्राउंड में क्लिप देख रहे हो, ये बंदा जा रहा है फैक्ट्री में और ये तीन साल पहले का है। अब फैक्ट्री के अंदर आप घुसोगे तो आपको लगेगा ही नहीं कि भाई ये फैक्ट्री है, क्योंकि यहाँ पे देखो, मतलब आप अच्छे देखो, लग रहा है क्या फैक्ट्री है? नहीं, फैक्ट्री लग ही नहीं रहा है। यहाँ पे देखो ऊपर में दोनों तरफ खिड़की है, बड़ी बड़ी खिड़की। रुको मैं आपको दिखाता हूँ एरो करके, देखो ये वाली दो दो बड़ी बड़ी खिड़की आपको नजर आ रही होगी। एंड उससे बड़ी बात, ओल्ड प्लेयर है अभी मेरी वीडियो को देख रहे होंगे उनको पता होगा कि पहले इस फैक्ट्री को भूत बंगला भी कहते थे, क्योंकि इसका लुक ही कुछ इस टाइप का था, मतलब भूत वाली फीलिंग आती थी, भूत बंगला जो होता है ना वैसे टाइप की फीलिंग आती थी। वैसे सच में जब मैं अभी का फैक्ट्री और ये जो बैकग्राउंड में आपने अभी क्लिप देखा, मतलब पुराने फैक्ट्री को देखता हूँ तो मेरे को भी लगता है यार ये वाला फैक्ट्री सच में भूत बंगलो टाइप है। क्या आपको भी ऐसा लगता है? Let me know in comment section. Oldest thing number five, ये जो बैकग्राउंड में एक अवतार देख रहे हो ये एडम का है, नो डाउट ये एडम का है, आप सबको पता है। एंड ये वाला ईव का है, मतलब हमारी जो नुल्ला है उसका है। अभी के टाइम पे ऐसा दिखता है इनका अवतार। लेकिन क्या आपको पता है जब पहली बार FREE FIRE में एडम आया था और ईव आई थी तो उसका अवतार कैसा था? जैसा आप अभी बैकग्राउंड में देख रहे हो ऐसा तो बिल्कुल नहीं था, बहुत ज्यादा ही चेंज था। एडम जब न्यू न्यू आया था तब उसका अवतार कुछ इस तरीके का दिखता था, जो कि ठीक है हम समझ सकते हैं देखे कि एडम है, लेकिन जो ईव है उसका अवतार तो बहुत ज्यादा ही अलग दिखता था। और यहाँ बैकग्राउंड में देख सकते हो कि ये जो अवतार है ईव का, ये कितना ज्यादा ही अलग दिख रहा है। ये सच में ईव का ही अवतार है, आप लोग माने या ना मानो। जो ओल्ड प्लेयर्स है, जो कि बहुत पुराने ओल्ड प्लेयर्स है, तीन साढ़े तीन साल पहले से गेम खेल रहे हो, उनको पता होगा कि ये ईव का ही अवतार है, जो कि दिखने में बिल्कुल नहीं लगता है कि भाई ये ईव का अवतार है। तो क्या आपको इस ईव के अवतार के बारे में पता था? Let me know in comment section.
Oldest thing number four.
आप सभी को ये बात अच्छे से पता है कि अभी के टाइम पे जो भी न्यू पेट आता है वो most probably top up event में ही आता है, एंड हाँ टॉप अप इवेंट में ही हमेशा आता है। लेकिन क्या आपको पता है कि हमारे FREE FIRE गेम का जो सबसे पहला पेट था वो कौन से इवेंट में आया था? अगर आप सोचते हो कि वो भी टॉप अप इवेंट में ही आया था तो नहीं, ऐसा नहीं है, आप बिल्कुल गलत हो। सबसे पहला पेट हमारे FREE FIRE गेम का वो है किटी, जो कि आया था वाउचर वाले में, मतलब जो लकी रॉयल होता है उसमें आया था। आसान भाषा में कहूँ तो गोल्ड रॉयल में आया था। फिर उसके बाद सेकंड जो पेट है वो है मैकेनिकल पफ, जो कि ना ही टॉप अप इवेंट में आया था और ना ही कोई लकी रॉयल में आया था, वो डायरेक्ट हमारे स्टोर में आया था 200 डायमंड का। ये भी बहुत कम लोगों को ही पता है। और फिर उसके बाद थर्ड पेट है हमारा गेम का, वो है पैंथर, जो कि आया था फिर से लकी रॉयल में। एंड फिर उसके बाद जो फोर्थ पेट है पांडा, वो आया था टॉप अप इवेंट में। फिर उसके बाद से हर एक जो पेट है वो टॉप अप इवेंट में ही आने लगे। हाँ, मुझे ये बात भी पता है कि पोरिंग पेट भी टॉप अप इवेंट में नहीं आया था, वो कोई दूसरे इवेंट में ही आया था। तो क्या आपको ये बात पता थी? मुझे कमेंट में जरूर से बताना।
ओल्डेस्ट थिंग नंबर थ्री.
ये इसको देखो आप, ये क्या है? अगर मैं आपसे पूछूं तो आप क्या कहोगे? आप बोलोगे भाई ये कॉटलिस्टिवा के पास एक ब्रिज पड़ता है वो है। और हाँ सच में ये ब्रिज है वही कॉटलिस्टुआ वाला। अब ये तीन साल पहले का क्लिप देखो आप, अब मैं आपको बैकग्राउंड में दिखा रहा हूँ ये क्या है। ये भी कॉटलिस्टिवा का ही ब्रिज है, लेकिन ये बहुत ज्यादा ही डिफरेंट दिख रहा है अभी के ब्रिज से। एक्चुअली पहले का जो ब्रिज था कॉटलिस्टिवा के पास वो रियल ब्रिज लगता था, क्योंकि देखने में ऐसा लग रहा है, देखो ना भाई कि आप यहाँ से ऐसे क्रॉस करके जा सकते हो, जो कि लिटरली सही है। लेकिन अभी के टाइम पे FREE FIRE में ऐसा गोल सा पता नहीं सामने में ला दिया है वो ब्रिज के, जो देख के लगता नहीं कि ब्रिज है, एंड वो ब्रिज है भी नहीं। वो जो गोल सा बड़ा चीज जो कि आप बैकग्राउंड में भी देख सकते हो, ये ब्रिज में बाधाएं डालती है। मतलब FREE FIRE ऐसा बोल रहा है कि भाई ये ब्रिज नहीं है, और मेरे अकॉर्डिंग ये ब्रिज है, अब FREE FIRE के अकॉर्डिंग ये नहीं है, एंड ओल्ड FREE FIRE के अकॉर्डिंग ये ब्रिज है। आपके अकॉर्डिंग क्या है, ये ब्रिज है या फिर नहीं है? लेकिन पहले का जो FREE FIRE है एंड ये जो ब्रिज है आप देख रहे हो, ये कॉटलिस्टिवा से जो ऑब्जर्वेटरी जाने का रास्ता है उसको एक सही रास्ता दिखाता था। बट अभी के टाइम पे तो यार कुछ भी हो सकता है, FREE FIRE तो FREE FIRE ही है।
ओल्डेस्ट थिंग नंबर टू.
अगर मैं आपसे कहूं पहले के टाइम में FREE FIRE में मशरूम ही नहीं हुआ करते थे, तो क्या आप लोग मेरी बात का विश्वास करोगे? एंड ये चीज़ बहुत कम लोगों को ही पता है। पहले के टाइम इन द सेंस आज से कुछ अप्रोक्सीमेटली साढ़े तीन या फिर पौने चार साल पहले। तो देखो इसके पीछे का एक बेसिक सा रीजन है, पहले मशरूम क्यों नहीं हुआ करता था। तो जो आपकी हेल्थ है वो 200 होगी तो वो वाइट दिखाता है, एंड फिर अगर आपकी एचपी अगर 150 से 100 के आसपास कहीं पे चली जाती है तो वो अचानक से आपका जो एचपी वाला सेक्शन है वो येलो हो जाता है कुछ इस तरीके से। तो इसे आप एक क्रॉस कनेक्शन ही बोल सकते हो या फिर इसे परफेक्ट थ्योरी भी बोल सकते हो कि आपकी एचपी भी येलो कलर का ही रहेगा एंड आपका जो मशरूम वाला स्टेमिना है वो भी येलो कलर का ही होता है। बट पहले ऐसा नहीं हुआ करता था, पहले जो मशरूम वो हुआ ही नहीं करता था। लेकिन जब मशरूम आया तो FREE FIRE ने ये जो येलो वाला था, मतलब आपकी एचपी डाउन होगी फिर वो येलो कलर का दिखने लगेगा, उसको चेंज करके व्हाइट ही रहने दिया। तो अगर आपको ऐसा दोस्त है जो कि old PLAYER है तो लिटरली उसे आप जाके पूछो, वो आपको एकदम करेक्टली बताएगा जिस तरीके से मैंने आपको बताया। बस उसको इतना सवाल पूछना, क्या भाई पहले FREE FIRE में मशरूम हुआ करता था या फिर नहीं, आज से साढ़े तीन या फिर पौने चार साल पहले। तो वो बोलेगा नहीं भाई नहीं हुआ करता था, क्योंकि सच में नहीं हुआ करता था पहले मशरूम। क्या आपको इस चीज के बारे में पहले से ही पता था? मुझे कमेंट में जरूर से बताना। ओल्डेस्ट थिंग नंबर वन, अभी के टाइम पे ये जो रिच वाली बॉडी है जो कि आप बैकग्राउंड में देख सकते हो, इसके जो मसल्स है, ये जो आप बैकग्राउंड में बॉडी देख रहे हो ना, वो उसकी बात कर रहा हूँ मैं, इसको जो मसल्स है अभी के टाइम पे इसकी कुछ खास वैल्यू नहीं है। लेकिन आज से डेढ़ या फिर दो साल पहले ये जो रिच बॉडी थी इसकी डिमांड इतनी ज्यादा हुआ करती थी, मोस्ट डिमांडिंग थिंग या फिर मोस्ट डिमांडिंग आइटम या फिर मोस्ट पॉपुलर थिंग ऐसा ही बोल सकते हो, क्योंकि इसकी डिमांड पहले बहुत ज्यादा थी। जिस बंदे के पास भी रिच बॉडी हुआ करता था वो भाई भगवान कहलाता था, प्रो प्लेयर कहलाता था। ज्यादा पहले समय की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, आज से डेढ़ या फिर दो साल पहले की बात कर रहा हूँ। तो आप लोगों में से काफी सारे लोग को पता होगा कि मैं एक्चुअली बोलने की कोशिश क्या कर रहा हूँ। लेकिन यार आज के टाइम पे रिच बॉडी का जो वैल्यू है, रिच बॉडी की जो डिमांड है, पॉपुलैरिटी है, वो पूरी तरीके से खत्म हो चुकी है।
ये
बहुत ज्यादा पॉपुलर होने का एक ही रीजन था कि इसका जो लुक है वो बहुत ज्यादा ही गुड लुकिंग था और कोई कैरेक्टर इसे पहनता रहा तो वो भी सच में बहुत ज्यादा ही ओपी लगता था। लेकिन बाय the way क्या आपको ये रिच बॉडी के बारे में ओल्डेस्ट थिंग पता थी? मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर बताना। अगर आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। देखो भाई लोग, आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हो यार, तो यार लाइक कर देना, वीडियो को लाइक कर देना अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो। और अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो और आप लोग ऐसी FREE FIRE से रिलेटेड इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हो तो मैं आपको बता दूं, हम लोग FREE FIRE से रिलेटेड ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस चैनल पे लाते रहते हैं। तो आप लोग को याद से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है अगर आप लोग को भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखनी है FREE FIRE से रिलेटेड। और अगर आपने हमें फेसबुक पर फॉलो नहीं किया है तो लिंक इस इन डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से जाके हमें फॉलो कर लेना, क्योंकि फेसबुक में बहुत सारे फेक अकाउंट बने हैं और इंस्टाग्राम में भी बहुत सारे फेक अकाउंट है। तो अगर आप लोग इंस्टा पे भी फॉलो नहीं किए हो हम लोगों को तो लिंक इस इन डिस्क्रिप्शन जाके फॉलो कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys, love you and peace out, thanks for watching.